नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam classes. देखिए आपके RRB NTPC group D 2019 के एग्जाम को देखते हुए लगातार आपको लास्ट ईयर के पेपर करा रहे हैं। आज आपको 2018 का RRB Group D का रिजनिंग का पेपर कराने जा रहे हैं। ये रिजनिंग का हमारा 27 नंबर पार्ट हो गया। इसके पहले आपको 26 पार्ट कराए जा चुके हैं, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, ऊपर आई बटन मिल जाएगी। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के वहां पर से आप लोग चेक कर लीजिएगा। ये हमारी 30 प्रश्नों की सीरीज है। आप लोग प्रयास कीजिए आप इन सभी प्रश्नों में से कितने पे सही कर पा रहे हैं। देखिए बहुत से मित्र हमारे चैनल के माध्यम से नए आते हैं जिन्हें वीडियो की इन्फॉर्मेशन और अपडेट नहीं मिल पाती। क्या कीजिए, यहाँ पर आपको लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, इसको दबाकर लाल से काला कर दीजिएगा। बगल में लगी नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा ताकि पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिएगा। चलिए आज के हम लोग पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं। देखिए इसमें हम आपको रिजनिंग के सारे प्रश्नों को हल कराएंगे। पहला प्रश्न हमारा है, बी ई और ए का पिता है, यदि ए का विवाह यू से हुआ है तो बी का यू से आपको संबंध बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, तीन से चार सेकंड का आपको समय दिया जाएगा। वीडियो के लास्ट में आप लोग पूरी ईमानदारी के साथ बताइएगा इन सभी प्रश्नों में आप लोग कितने पे सही कर पा रहे हैं। चलिए हम भी आपके साथ लगाना स्टार्ट करते हैं। बी क्या कह रहा है, ई और ए का पिता है तो बी हमारा ए और ए का पिता हो जाएगा। अब आपसे क्या कहा जा रहा है, ए का विवाह आपका यू से हुआ है तो ए का विवाह हम यू से करा देंगे और ए हमारा बेटी भी हो सकती है, ए हमारा बेटा भी हो सकता है। अगर ए हमारा बेटा हुआ तो बहू के ससुर लगेंगे, अगर ए हमारी बेटी हुई तो दामाद के ससुर लगेंगे। तो ससुर ही सही ऑप्शन होगा, बी का यू से संबंध आपका, तो तीसरा ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए हमारा दूसरा नंबर प्रश्न है। वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और कीजिएगा एक बार आप लोग। यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है कौन सा समूह से संबंधित नहीं है, कटोरा, कटोरी, बाल्टी और चाकू, ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। आप लोग बताइए कौन सा समूह से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर देखने पे आपको लग रहा होगा कटोरा, कटोरी, बाल्टी, इसमें हम किसी चीज का संग्रह कर सकते हैं, लेकिन चाकू हमारा काटने वाली चीजों में आता है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी जो हमारा होगा इस समूह से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए तीसरा नंबर प्रश्न है। यहाँ पर लिखा गया है प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर आपको डिसाइड करना है कि ए बी सी डी में से आप कौन से ऑप्शन को चुनेंगे। चलिए बताइए कौन से ऑप्शन को आप यहाँ पर भरेंगे। सबसे पहले देखते हैं क्या हो रहा है इस सीरीज में। आर देखिए पहले आपका आगे था, फिर आपका पीछे चला गया। आर हमारा यहाँ पर आगे है तो हम क्या करेंगे, उसको पीछे भेज देंगे और तीन हमारा आगे की ओर आ जाएगा। तो सही ऑप्शन कौन सा आपको दिख रहा है, चौथा ही ऑप्शन आपको सही दिखना चाहिए, क्योंकि यहीं पर आपका सही ढंग से आकृति को बनाया गया है। तो कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, डी ऑप्शन सबसे उपयुक्त आंसर आपका हो जाएगा। देखिए चौथा नंबर प्रश्न है, एक विशेष भाषा में लीप को इस प्रकार से लिखा जाता है, तो जंप को आप कैसे लिखेंगे, पहचानिए क्या संबंध निकल रहा है। एल से एम हमारा कैसे हो रहा है, एल से एम हमारा प्लस एक आपका बढ़ रहा है, ई से एफ हमारा क्या हो रहा है, प्लस एक बढ़ रहा है, सभी हमारे ए से बी हमारा एक बढ़ रहा है, तो एक एक की बढ़ोतरी हो रही है। तो जंप में हम क्या करेंगे, जे के बाद क्या आता है, के आएगा आपका, यू के बाद क्या आता है, वी आएगा, तो के वी से जहां स्टार्टिंग होगी वही आपका सही हो जाएगा। तो यही दो लेटर को हम देख करके सही कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं, इसलिए हमारा सही ऑप्शन क्या होगा, पहला ही ऑप्शन हमारा सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। देखिए पांचवा नंबर प्रश्न है, कथन और धारणा से एक सवाल आया आपके लिए। विद्यालय प्रबंधन ने अपने 11 और 12 के सभी छात्रों के लिए अनिवार्य योग और विश्राम प्रारंभ किया है। ठीक है, 11 और 12 के छात्रों के लिए किया है, ये बात ध्यान रखिएगा। अवधारणा में क्या निकाली जा सकती है इसकी अवधारणा, प्रबंधन का मानना है कि योग बच्चों को प्राचीन स्वास्थ्य विज्ञान के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। प्रबंधन चाहता है कि बच्चे तनाव मुक्त महसूस करें और अध्ययन में बेहतर प्रदर्शन करें। क्या मानना चाहता है इस आपके कथन के अनुसार कौन सी अवधारणा आपको सही लग रही है? दोनों सही लग रही है, कोई एक सही लग रही है? यहाँ पर देखिए 11 और 12 के छात्रों के लिए क्यों कहा गया, क्योंकि वहां पर तनाव ज्यादा होता है और अध्ययन में बेहतर करने के लिए अनिवार्य योग और विश्राम आपके लिए जरूरी है। तो सिर्फ दूसरा ऑप्शन ही सही हो सकता है इसका, अवधारणा दो आपकी अंतर्निहित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए हमारा छठवां नंबर प्रश्न है। इस देखिए पीडीएफ में तीन चार क्वेश्चन आपके इंग्लिश से दिए गए हैं, लेकिन आपके एग्जाम में हिंदी से मिलेंगे, इसलिए आप डरिएगा नहीं, मैं आपको हिंदी से इसको आपको सॉल्व करके बताऊंगा। यहां पर देखिए क्या कहा जा रहा है, Lata decided to go for a walk every alternate day. मतलब अल्टरनेट मतलब होता है एक के बाद एक दिन आपका छोड़ करके अल्टरनेट डे में आपका वॉक करने जाती है। In a particular month she started on Friday, मतलब किसी भी महीने में वो फ्राइडे शुक्रवार से स्टार्ट करती है। On which of the following day she we she be going for a walk the following week, मतलब आपसे ये पूछा जा रहा है कि उस सप्ताह में वह कितने दिन आपका वॉक करेगी अगर वो अल्टरनेट डे हमारा वॉक करती है। और उसने स्टार्ट क्या किया है, फ्राइडे से उसने स्टार्ट किया है। तो चलिए आपको बताना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्राइडे को गई है तो आप सैटरडे को नहीं जाएगी, क्योंकि अल्टरनेट दिन है आपका एक दिन छोड़ के जाना है, तो अब वो संडे को जाएगी, तो संडे जाएगी, मंडे को नहीं जाएगी, ट्यूसडे को जाएगी, तो ट्यूसडे को आपको जाएगी। इसके बाद वेडनेसडे को नहीं जाएगी आपका, थर्सडे को जाएगी, तो ट्यूसडे थर्सडे थर्सडे आपका हो गया। इसके बाद उसका नेक्स्ट नेक्स्ट डे आपका जो फ्राइडे को नहीं जाएगी, सैटरडे को जाएगी। तो एक सप्ताह में वह इस तीन दिनों में आपकी वॉक करेगी, ये आपसे पूछा जा रहा था। तो क्या कह रहा था यहाँ पर, आप फिर से पढ़िए, आते अल्टरनेट डे में हमारी जा रही थी और फ्राइडे से स्टार्ट कर रही थी, तो वीक में आपको बताना है वो कौन कौन से दिन आपका टहलेगी। तो वो आपका ट्यूसडे को टहलेगी, थर्सडे को टहलेगी और सैटरडे को टहलेगी, और उसके जो बीच के दिन बच रहे हैं उन दिनों में वो नहीं टहलेगी। अल्टरनेट दिनों की बात, दिनों की आपसे बात की गई है। सही ऑप्शन क्या होगा, चौथा ऑप्शन होगा। ठीक है, डरिएगा नहीं आप लोग, सारे प्रश्नों को हल करने का प्रयास कीजिएगा। देखिए आठवां नंबर प्रश्न है, ये आकृति दी गई है, छोटी सी आकृति, देखिए इसको, इसके समान आकृति कौन सी आपको दिख रही है। चार ऑप्शन में से चूज कीजिए कि समान आकृति कैसे आपको दिख रही है। पूरा आप लोग देखने का प्रयास कीजिए।
देखिए सबसे पहले यहाँ पर दो आकृतियां आपको दिख रही होंगी। कौन कौन सी आकृति आपको दिख रही है? देखिए बड़ी वाली आपको रेखा ऊपर है तो उसी की आकृति जो है नीचे आपको बनी हुई है। तो एक तो यहाँ पर दिख रही है, एक आपको यहाँ पर कहाँ पर दिख रही है, टेढ़ी टेढ़ी आपको यहाँ पर दिख रही है। दो ऑप्शन एक के आपके हो सकते हैं बी और सी में, क्योंकि इसमें तो पूरा अलग कर दिया, इसमें पूरा अलग कर दिया, आकृति ही बदल दी इन दोनों में से। तो बी और सी में हम लोग चूज करते हैं। अंदर देखिए एक आपका अंदर छोटी सी आकृति बनी गई है जो कि बी में आपको सही प्रकार से दिख रही है, सी में उस अंदर वाली आकृति को भी अलग तरीके से कर दिया गया है, इसलिए बी आकृति जो हमारी होगी वो सबसे समान होगी किसके, जो आकृति हमको ऊपर दी गई है। बी ऑप्शन सही होगा इसका। देखिए नौवां नंबर प्रश्न है, अगला पद आपको बताना है। 31 से 26 हो रहा है, 26 से 21 हो रहा है, तो 21 के बाद क्या होगा? चार ऑप्शन मिले हैं आपको। चलिए सिंपल सा है, 31 से 26 हो रहा है मतलब कि 5 का कम हो रही सीरीज, 5 आपकी कम की ओर जा रही है। 21 हुआ है, 26 से 21 हुआ है, 5 कम हुआ है, 21 से आप भी 5 कर दीजिए, सही आंसर मिल जाएगा। 16 5 21 होता है तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, पहला ही ऑप्शन आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। दसवां नंबर प्रश्न है, कथन और तर्क से एक सवाल है आपके लिए। क्या स्थानीय सरकारी निकायों द्वारा वर्षा जल संचयन के बारे में जनता को शिक्षित करने के लिए जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जाने चाहिए? ये आपसे पूछा जा रहा है। तर्क आप कैसा देंगे? आपका तर्क देखना चाहता है दिमाग का कि आप इसका हाँ में उत्तर देंगे कि नहीं में उत्तर देंगे। तर्क हाँ में क्या कहा गया, जल बहुत कीमती है, हमारे प्राकृतिक संसाधनों को संरक्षित रखने के लिए जागरूकता बढ़ाई जानी चाहिए। यही सही होगा, क्योंकि जब भी प्रकृति की बात की जाएगी, देश की बात की जाएगी, शिक्षा की बात की जाएगी, बच्चों के बारे में बात की जाएगी, वो सभी कथन आपको हाँ में ही सही करने हैं। नहीं में बहुत ही कम आपके कथन आपके, जब भी निगेटिव कोई बात कही जाएगी उसमें आप लोग नहीं में सही करने का प्रयास कीजिएगा, पॉजिटिव सभी चीजों में आप लोग हाँ में ही उत्तर दीजिएगा, तो पहला ही तर्क हमारा मजबूत होगा। सही ऑप्शन होगा तीसरा ऑप्शन आपका। ग्यारह नंबर प्रश्न है, देखिए आकृति दी गई है, ऊपर आपको एक आकृति, आकृति दी गई है, चार ऑप्शन आपको दिए गए ए बी सी डी में से आपको चूज करना है कि अगला क्या भरा जाएगा यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर। ये मैंने देखा है पिछले साल के जितने भी RRB Group D के पेपर बने थे वो सारे में ये वाला प्रश्न दे रखा है, जितने मैं आपको सेट कराता हूं उन सभी में क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर त्रिभुज की डायरेक्शन आप लोग देख लीजिए, त्रिभुज यहाँ पर नीचे की ओर है, अभी ये पूर्व की ओर है, अभी आपका कहाँ पर है, दक्षिण की ओर है। तो एक डायरेक्शन आपकी बच रही है, कौन सी, पश्चिम की ओर वाली डायरेक्शन बच रही है, वो कहाँ पर बनी हुई है, सी ऑप्शन है बनी हुई है, इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सी ऑप्शन सबसे सही ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, सिंपल सा प्रश्न है, आसानी से देख सकते हैं आप लोग, इसको सही कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
बारह नंबर प्रश्न है, कथन और निष्कर्ष एक सवाल आया है, साइकिलिंग व्यायाम का एक अच्छा अच्छा रूप है। ये कहा गया साइकिलिंग जो साइकिल चलाना जो होता है व्यायाम का एक अच्छा रूप है। निष्कर्ष बताइए आपको इन दोनों निष्कर्षों में से क्या सही लग रहा है? जो साइकिल नहीं चलाते हैं वे सभी स्वस्थ नहीं रहते हैं, या फिर वे सभी जो साइकिल चलाते हैं कभी बीमार नहीं होते हैं? क्या आपको सही लग रहा है? देखिए, स्वस्थ और बीमारी की कोई भी चर्चा नहीं की गई हमारे कथन में, सिर्फ ये कहा गया है साइकिल व्यायाम का एक अच्छा स्रोत है, अगर साइकिल नहीं चलाते हैं तो स्वस्थ नहीं रहेंगे, ये नहीं कहा गया तो हम नहीं सही करेंगे। और यहाँ पर साइकिल जो चलाते हैं बीमारी के बारे में क्या चर्चा की गई है, नहीं की गई है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। दोनों हमारे निष्कर्ष कथन में नहीं कहे गए हैं, इसलिए हम दोनों को सही नहीं करेंगे, अनुसरण नहीं करेंगे। दूसरा ऑप्शन हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न है, विषम की पहचान करिए आप लोग। ए बी सी डी चार ऑप्शन आपको दिए गए, ठीक है, कौन सा आपको ऑड लग रहा है इसमें से? देखिए सबसे पहले आर को देखिए आप लोग, आर हमारा अठारहवें स्थान पर होता है तो उसको नौ लिख दिया गया, मतलब जस्ट आधा कर दिया जा रहा है। बी हमारा कौन सा स्थान, टी हमारा जो किस स्थान पर होता है, टी हमारा बीसवें स्थान पर होता है, उसको भी जस्ट आधा कर दिया गया, तो क्या हो गया आपका दस हो गया। इसके बाद जेड हमारा किस स्थान पर होता है, छब्बीसवें स्थान पर होता है, उसको आधा कर दिया गया, तेरह हो गया। अब यहाँ पर एक्स बचता है जो कि आठ हो सकता है, क्योंकि तीन तो हमारे सही हो गए हैं, एक्स हमारा चौबीस होता है, उसका आधा करेंगे तो यहाँ पर बारह होना चाहिए था, इसने ग्यारह लिखा है जो कि गलत दिखा गया है। तो सही ऑप्शन क्या होगा, डी ऑप्शन जो हमारा होगा वो इसमें से ऑड होगा या फिर विषम होगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन है, इंग्लिश में लिखा गया, हम आपको हिंदी में कन्वर्ट करके बताएंगे। यहाँ पर लिखा गया Leela start for work in the morning, मतलब कि लीला जो है वो मॉर्निंग में अपना कार्य स्टार्ट करती है। Her office is two kilometre from home so he prefer to walk, मतलब जो उसका ऑफिस है वो टू किलोमीटर की दूरी पर है और इसलिए वो चलना पसंद करती है। She start walking in the opposite direction of the sun from home, मतलब ये कह रहा है कि जो सूर्य की दिशा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में चलती है, सूर्य हमारा पूर्व की ओर निकलता है इसलिए वो पश्चिम दिशा की ओर चलेगी एंड 500 मीटर चलती है पश्चिम दिशा की ओर। Then he takes a right turn, फिर वह आपका दाहिनी ओर मुड़ती है और 200 मीटर की दूरी आपका चलती है। Then again she takes left and walks towards her office. अभी वह घर से किस डायरेक्शन की ओर ऑफिस जो उसका पड़ रहा है ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है, समझ गए आप लोग। थोड़ी बहुत तो आप लोग इंग्लिश सीख लीजिए क्योंकि इंग्लिश आपका काफ़ी जरूरी है। पेपर आपका हिंदी में आएगा इसलिए आप लोग डरिएगा नहीं, पेपर हिंदी में आएगा। इस पीडीएफ में तीन चार क्वेश्चन आपके इंग्लिश में थे, उसको कराने का हम आपको प्रयास कर रहे हैं। चलिए करते हैं हम लोग स्टार्ट।
पश्चिम दिशा की ओर 500 जाएगी क्योंकि सूर्य के अपोजिट डायरेक्शन में चलना वो स्टार्ट करती है। फिर राइट टर्न उसको दिलाना है और वॉक कराना है 200 मीटर, तो राइट टर्न इसका ऊपर की ओर होगा और 200 मीटर आपका जाएगी। अब आपसे क्या रहा, क्या कह रहा, then again she takes left. अब लेफ्ट करेंगे तो आपका पश्चिम दिशा की ओर अभी वो जा रही है, तो आपसे पूछा जा रहा है उसके होम से ऑफिस की डायरेक्शन। होम हमारा ओ पर था, ऑफिस हमारा इसका यहाँ पर है, तो इसकी डायरेक्शन कौन सी डायरेक्शन होगी बताइए। ये आपका नॉर्थ होता है, ये आपका वेस्ट होता है, तो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन आपकी होनी चाहिए। तो सही ऑप्शन हो जाएगा तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, आशा करते हैं सिंपल प्रश्नों का आप सिंपल तरीके से सही करने का प्रयास करेंगे। देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आयु से एक सवाल आया है। सौरभ क्या कर रहा है, पच्चीस साल का है, जबकि उसका चचेरा भाई आपका सात साल का है, तो कितने साल बाद आपका सौरभ की आयु उसके चचेरे भाई की आयु की ढाई गुनी हो जाएगी। ये पूरा प्रश्न है, आप लोग पूरा प्रश्न देखने का प्रयास कीजिए। अब आप क्या करते हैं, आपको लगाना में स्टार्ट करते हैं, आपको बताना है कितने वर्ष बाद जो है सौरिस की आयु उसके चचेरे भाई की आयु की ढाई गुनी हो जाएगी। माना एक्स वर्ष बाद, ठीक है, माना एक्स वर्ष बाद सौरिस की आयु उसके चचेरे भाई की ढाई गुनी हो जाएगी, तो एक्स वर्ष बाद सौरिस कितना हो जाएगा, 25 प्लस एक्स साल का हो जाएगा, और उसका चचेरा भाई जो होगा वो सात प्लस एक्स साल का हो जाएगा। हमने मान लिया है कि एक्स साल बाद ढाई गुना हो जाएगा। ढाई गुना कौन हो जाएगा, आपका चचेरा भाई हो जाएगा। तो ये यहाँ पर ढाई गुना हम लिख देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे उससे ढाई गुना। अब ये समीकरण बन गया, एक्स का मान निकालेंगे, उतने ही साल बाद आपका चचेरा भाई की आयु का ढाई गुना हो जाएगा सौरिस। ठीक है, हमने बराबर करने का प्रयास किया इसको। अब आप क्या करिए, ढाई का मल्टीप्लाई करिए सात में और एक्स में। चलिए करके दिखाते हैं आपको। 25 प्लस एक्स हो गया और ढाई से मल्टीप्लाई करेंगे सात में तो क्या हो जाएगा, 17.5 आ जाएगा, प्लस 2.5x हो जाएगा। अब 17.5 को आप इधर की ओर भेज दीजिए और x को इधर भेज देंगे, x इधर जाएगा तो 1.5 आ जाएगा। तो 1.5x बराबर 17.5 में से 25 आपका जाएगा तो आपका कितना आ जाएगा, 7.5 आ जाएगा। तो 15 पचे पचहत्तर, एक्स बराबर 5 आ जाएगा। पांच वर्ष बाद सौरिस की आयु उसके चचेरे भाई की ढाई गुना हो जाएगी, तो पांच इसका सही आंसर होगा। ठीक है, दूसरा ऑप्शन इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। सोलह नंबर प्रश्न है, अगला पद आपको ज्ञात करना है, सीरीज दी गई है, दो से चार हो रहा है, चार से आठ हो रहा है, तो अगला पद आप कैसे निकालेंगे। देखिए दो से चार मतलब कि दो का आप दो में गुणा करेंगे तो चार हो जाएगा, चा, चार का दुगना करेंगे आठ हो जाएगा, आठ का दुगना करेंगे तो सोलह हो जाएगा। दो से मल्टीप्लाई करते जाइए आपको आंसर मिल जाएगा। सोलह तो दो ऑप्शन में दिया गया इसलिए सोलह अभी तो नहीं सही हो सकता है। अब हम लोग अगले पद को मिलाते हैं। ए से ई में चार की बढ़ोतरी हो रही है, ई से आई में चार की बढ़ोतरी हो रही है और आई से चार हम बढ़ा देंगे, आई हमारा नौवें स्थान पर होता है, नौ चार तेरह, तेरहवें स्थान पर हमारा एम होता है, तो सोलह एम हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा, जो कि पहले ही ऑप्शन में लिखा गया है, इसलिए पहला ऑप्शन हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा।
सत्रह नंबर प्रश्न है, जितने भी आपको सवाल हम करा रहे हैं सारे के सारे एक ही सीरीज के क्वेश्चन आपको करा रहे हैं, जितने क्वेश्चन मिलेंगे उतने क्वेश्चन आपको कराने का प्रयास करेंगे। अगला पद आपको बताना है। देखिए तीन से नौ, तीन दो नौ आठ पंद्रह चौदह। चलिए बताइए कैसे सीरीज चल रही है, आपको कुछ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? देखिए सबसे पहले आप लोग ये देखा करिए इस प्रकार से सीरीज आगे बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही है। यदि नहीं बढ़ रही हो तो एक एक पद छोड़ करके आप लोग बढ़ाने का प्रयास कीजिएगा। देखिए तीन से नौ हो रहा है और नौ से पंद्रह, तो पंद्रह से अगला पद हमें निकालना पड़ेगा। तीन त्रिका नौ होता है, तीन पचे पंद्रह होता है, तो देखिए पहले तीन से मल्टीप्लाई किया गया, फिर पाँच से, अब की बार हम सात से करेंगे तो सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा, तो इक्कीस हमारा सही उत्तर हो सकता है। ठीक है, तो होगा ही क्योंकि हमारा तीन त्रिका नौ, तीन पचे पंद्रह, एक एक का छोड़ करके आपसे मल्टीप्लाई करा रहा है तो तीन सतह इक्कीस हो जाएगा। बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। एक सीरीज और चल रही है आपकी, यहाँ पर देखिए दो चौके आठ हो रहा है और दो सतह आपका चौदह हो रहा है, तो चार और सात इस प्रकार से आपकी सीरीज चल रही है, तीन तीन के गैप करते हुए, लेकिन वो पद हमसे नहीं पूछा गया है तो हम उसको नहीं निकालेंगे, हमसे जो पूछा गया था हमने उसको निकाल दिया है। अठारह नंबर प्रश्न है, कथन निष्कर्ष से एक सवाल आया है। फोटोग्राफर अपने सहायक की सराहना करते हुए कहता है ये तस्वीरें अद्भुत हैं। ठीक है, निष्कर्ष बताइए आपको क्या लग रहा है दोनों में से सही? सहायक ने अच्छा कार्य किया है या फिर फोटोग्राफर अपने सहायक के काम से बहुत खुश है? कैसा आपको सही लग रहा है? देखिए फोटोग्राफ ने, फोटोग्राफर ने अपने सहायक की सराहना की है। सराहना हमेशा अच्छे काम की की जाती है और कहा ये तस्वीरें अद्भुत हैं। तो निष्कर्ष में क्या करें, सहायक ने अच्छा काम किया, जब अच्छा काम करेगा तभी तो सराहना की जाएगी, बिल्कुल सही है। फोटोग्राफर अपने सहायक के काम से खुश है, बिल्कुल खुश है, सराहना कर रहा है इसका मतलब खुश है, तो दोनों ही निष्कर्ष हमारे सही निकलेंगे। कौन सा ऑप्शन सही निकलेगा आपका? दूसरा ऑप्शन, दोनों निष्कर्ष हमारे अनुसरण करेंगे। देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, ये आपको ऊपर दिया गया प्रश्न है और उसका कथन से आपको आंसर निकालना है। पहले आप लोग सुन लीजिए कैसे आपको निकालना है। देखिए ये कथन आपको पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा कथन पर्याप्त है गेंदों का सबसे बड़ी से छोटी आकार के अनुसार। ठीक है, नीचे आपको इस प्रकार चार ऑप्शन मिलेंगे, कौन कौन से आपको कथन जो है वो पर्याप्त लग रहे हैं अगर आप उत्तर देना चाहते हैं। चलिए आप लोग देखिए यहाँ पर हम लोग पढ़ते हैं प्रश्न को। विभिन्न आकार व रंगों की सात गेंदें हैं, हरी, पीली, नीली, नारंगी, गुलाबी और काली, लाल भी है। ठीक है, गेंदों का सबसे बड़ी से छोटी में आकार के अनुसार क्रम आपको बताना है। इन कथनों में से क्या आप निकाल सकते हैं या फिर कितने कथनों में से आप निकाल सकते हैं सबसे बड़ी से छोटी गेंदों का क्रम। चलिए आपके साथ हम भी निकालना स्टार्ट करते हैं।
लाल रंग की जो गेंद है आपकी हरे रंग की गेंद से बड़ी है, तो लाल रंग की गेंद जो होगी आपकी हरे रंग की गेंद से हम लोग बड़ी कर देंगे। इस प्रकार से बनाते चलिए। गुलाबी गेंद सबसे छोटी है, गुलाबी जो आपकी गेंद है वो सबसे छोटी होगी, तो गुलाबी को हम लोग सबसे लास्ट में लिख देंगे। नीली गेंद सबसे बड़ी गेंद है, तो नीली गेंद को हम लोग सबसे आगे लिख देंगे, वो आपकी सबसे बड़ी होगी। हरी गेंद पीली गेंद से बड़ी है, हरी गेंद जो हमारी वो पीली गेंद से बड़ी है, तो पीली हमारी इधर हो जाएगी। ठीक है, अभी पांच डिसाइड हुए हैं, दो डिसाइड नहीं हो पाए अभी। कौन कौन से अब आगे मिलेंगे आपको। पीले रंग की गेंद नारंगी और काली से बड़ी है। अब देखिए पीले रंग की गेंद यहां पर है तो नारंगी और काली से बड़ी होगी पीले रंग की गेंद। पीले रंग की गेंद नारंगी और काली गेंदों से बड़ी है, तो कहां पर आपका पीले और नीले होंगे, पीले और नारंगी होंगे। सॉरी, यहां पर देखिए पीले रंग की गेंद नारंगी और काली गेंदों से बड़ी है, तो मतलब कि नारंगी और काली इसके पीछे होंगे। अभी ये नहीं बताया गया कि नारंगी पहले होगा या काली पहले होगा, इनमें हम डिसाइड नहीं कर सकते हैं कि कौन सा पहले होगा कौन से बाद में होगा, इसलिए हम गेंदों को बड़ी से छोटी के आकार पे नहीं लगा पाएंगे। ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है। नारंगी और काली गेंद हम कैसे लगा देंगे, काली नारंगी से बड़ी है कि का, नारंगी काली से बड़ी है, इन दोनों में हम लोग डिसाइड नहीं कर पाएंगे, इसलिए हम उत्तर नहीं दे पाएंगे। कोई भी आपका कथन जो है वो पर्याप्त नहीं होगा उत्तर देने के लिए। समझ चुके हैं आप लोग? एक बार फिर से लगाइएगा अगर आपको नहीं समझ में आएगा, हम बता नहीं पाएंगे इसमें से। 20 नंबर प्रश्न है, श्रेणी का अगला पद आपको ज्ञात करना है। बताइए श्रेणी का अगला पद कैसे ज्ञात करेंगे आप? 22 से 2 हो रहा है, 24 से 4 हो रहा है, 26 से क्या होगा, ये सीरीज है। आपको वहां एग्जाम हॉल पे समझना पड़ेगा कि सीरीज आपकी कैसे चल रही है। 22 से 24 हो रहा है, 24 से 26 हो रहा है, 26 से 28 होगा, लेकिन 28 वाला पद हमसे नहीं पूछ रहा है, 28 वाला आगे हो जाएगा, ये इसके पहले का पद आपसे पूछ रहा है। मतलब कि दूसरी सीरीज यहां पर चलेगी। एक दो से चार हो रहा है तो चार से छह होगा, छह तो होगा लेकिन छह के आगे भी कुछ भरा जाएगा, क्योंकि छह तो आपके पहले ऑप्शन में, तीसरे में, चौथे में, सब में दे रहा है। अब हम लोग अगला पद ढूंढते हैं। पी से ओ हो रहा है, पी से ओ एक पीछे की ओर हमारी सीरीज बढ़ रही है, तो ओ से हम एक पीछे कर देंगे, हमें एन प्राप्त हो जाएगा। सिक्स एन जहां पर भी लिखा हो आगे करिए, मारिए आप लोग और आगे की ओर बढ़िए। डी, डी ऑप्शन आपका सही ऑप्शन होगा। इक्कीस नंबर प्रश्न है, देखिए फोर को सिक्स फाइव वन एट लिखा जाता है, तो वाइंड का कोड आपसे पूछा गया है। बताइए वाइंड का कोड आप कैसे लिखेंगे? फोर को सिक्स फाइव वन एट लिखा जाता है, तो वाइंड को कैसे लिखेंगे? बढ़िया क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा आप लोग। देखिए एफ हमारा सिक्स स्थान पर होता है, ओ हमारा किस स्थान पर होता है? ओ हमारा पंद्रहवें स्थान पर होता है। तो पंद्रह का जो पहला इकाई का अंक है वो लिख लिया गया पांच, ठीक है, गौर कीजिएगा।
यू हमारा इक्कीसवें स्थान पर होता है और इक्कीस का इकाई का अंक हमारा एक होता है, उसको लिख लिया गया। आर हमारा अठारहवें स्थान पर होता है, उसका इकाई का अंक आठ लिख लिया गया। तो आप लोग समझ गए, इकाई के अंकों को रखा गया। उसी प्रकार डब्लू हमारा किस स्थान पर होता है, तेईसवें स्थान पर होता है, उसका तीन लिख लिया जाएगा। आई हमारा नौवें स्थान पर होता है, उसका लिख लिया जाएगा नाइन, क्योंकि उसमें तो इकाई का अंक ही है। एन हमारा चौदहवें स्थान पर होता है, उसका चार लिख लिया जाएगा। इसके बाद डी हमारा चौथे स्थान पर होता है, उसका भी चार लिख लिया जाएगा। तो सही ऑप्शन हमारा पहला ऑप्शन हो जाएगा। जहां पर इकाई का अंक है वहां पर इकाई का अंक लिखेंगे, जहां पर इकाई दहाई है वहां पर हमें इकाई के अंक को लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बाईस नंबर प्रश्न है, सही ढंग से आपको बताना है कौन सा वेन आरेख आपको दिख रहा है। टेलीफोन, वायुयान और मकड़ी में आपको संबंध बताना है क्या बनेगा। ये दो ऑप्शन तो ये आपको दिखेंगे, दो ऑप्शन आपको नीचे दिखेंगे। ठीक है, बताइए क्या आपको संबंध लग रहा है, कुछ आपको संबंध बन के तैयार हो रहा है क्या? टेलीफोन वायुयान का कोई संबंध नहीं है और वायुयान टेलीफोन से और मकड़ी का भी कुछ भी संबंध नहीं है, सब अलग अलग है। तो पहला ही ऑप्शन हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। कोई में कुछ संबंध ही नहीं है तो हम अलग अलग करके बना के आगे बढ़ जाएंगे। देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन है, कथन और निष्कर्ष एक सवाल है आपके लिए। इंग्लिश में लिखा गया, हम आपको हिंदी में कन्वर्ट करके बताएंगे। आपके एग्जाम में जैसे ही आप इंग्लिश आप लैंग्वेज चूज करेंगे वैसा आपको पेपर मिलेगा। हम तीसरी बार बता रहे हैं कि पेपर आपका हिंदी में आएगा जिसमें आप चूज करेंगे। ठीक है, यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, no windows is a handle, मतलब कोई भी आप एक खिड़की जो है वो हैंडल नहीं है। ठीक है, हिंदी में बता रहे हैं, आप लोग बनाने का प्रयास कीजिए। कोई भी जो आपकी खिड़की है वो कुंडी नहीं है, फिर हैंडल नहीं है। Are handles are ladles, ladles मतलब होता है कि चमचा या फिर करछुल कह सकते हैं। जो सभी जो हमारे हैं वो हैंडल जो हैं वो चमचे हैं, ये कहा जा रहा है। अब कंक्लूजन आपको निकालना है, चलिए बनाते हैं। कोई भी जो आपकी जो है विंडो जो है, खिड़की जो है वो हैंडल नहीं है, तो हैंडल को हम लोग अलग कर लेंगे। अब कह रहा ऑल हैंडल्स आर लेडल्स, मतलब जो सभी जो हैंडल्स हैं वो चमचे हैं, तो इसको हम लोग पूरे को हैंडल्स को आपका लेडल्स से हम लोग ढक देंगे। ये हमारा बन गया स्टेटमेंट। अभी कंक्लूजन की ओर आते हैं, मतलब निष्कर्ष की ओर आते हैं। ऑल लैडल्स आर हैंडल्स, कह रहा है सभी जो करछुल हैं आपके वो क्या हैंडल हैं, बिल्कुल गलत है। कुछ आपके करछुल जो हैं वो आपके हैंडल हैं, सभी नहीं है। देख सकते हैं दूसरे वाले में आपने, आप क्या कह रहा है दूसरे वाले निष्कर्ष में कह रहा है सम लैडल्स आर हैंडल्स, मतलब कुछ करछुल आपके हैंडल हैं, बिल्कुल सही है, कुछ करछुल हमारे हैंडल्स हैं, सही है। तीसरे वाले में देखते हैं, no ladles is a window, मतलब कोई भी जो आपके करछुल हैं वो विंडो या फिर खिड़की नहीं है। तो अगर देखिए ये एक कंडीशन से सही हो सकता है, लेकिन दूसरी कंडीशन से ये सही नहीं होगा, क्योंकि इसका ही गलत हो जाएगा, दूसरा ही सही होगा। अगर जो हमारा विंडो है इस प्रकार से आ जाता तो हमारे पहले स्टेटमेंट को तो ये सही कर देता, क्योंकि पहले स्टेटमेंट क्या कह रहा, no window is a handle, कोई भी विंडो हैंडल से नहीं छुएगा, लेकिन लैडल से वो लोग छू सकते हैं। तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन इस हिसाब से हमारा गलत हो जाएगा।
दूसरा ही सबसे उपयुक्त होगा, जो सबसे उपयुक्त होगा उसी को सही करना है। अगर संभावनाएं आपको लग रही हैं सही भी हो सकता, नहीं भी सही हो सकता, तो उसके बारे में हम सही नहीं करेंगे, दूसरा ही करेक्ट होगा। और चार ऑप्शन में आप ये देख सकते हैं कि दूसरा और तीसरा कहीं पर भी नहीं लिखा गया है, मतलब एक ऑप्शन ही सही हो रहा है, वो भी दूसरा आपका। देखिए 24 नंबर प्रश्न है, ए और बी की वर्तमान आयु का योग आपसे 77 वर्ष दिया गया है। सात साल पहले ए की आयु बी की आयु की ढाई गुनी थी, तो ए की वर्तमान आयु आपको निकालनी है। समझ गए आप लोग? चलिए प्रयास कीजिए, आयु से सवाल आपके रिजनिंग के सेक्शन में आते हैं, एक से दो सवाल भी आ सकते हैं। देखिए ए और बी की वर्तमान आयु 77 साल है, तो सात वर्ष पहले इनकी कितनी आयु होगी? दोनों में सात सात साल कम हो जाएगा, तो सात सात साल कम हो जाएगा तो चौदह साल कम हो जाएगा, तो तिरसठ बचेगी। सात साल पहले इन दोनों की आयु का योग आपका तिरसठ वर्ष होगा। समझ गए आप लोग? अब क्या कह रहा है, ए की आयु बी की आयु की ढाई गुना थी, मतलब अगर बी हमारा एक्स होगा तो ए हमारा कितना होगा, ढाई गुना होगा, ढाई गुना ढाई एक्स हो जाएगा। दोनों की आयु का योग सात वर्ष पहले हमने कितना निकाला है, तिरसठ निकाला है, चौदह कम करके, सात वर्ष पहले दोनों की आयु में चौदह कम हो जाएगा। ठीक है, तो एक ही वर्तमान आयु आपको निकालनी है। चलिए जोड़ लेते हैं, ये थ्री पॉइंट फाइव एक्स बन जाएगा, बराबर आपका तिरसठ आ जाएगा। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा आपका, तिरसठ अपान एक्स बराबर तिरसठ अपान थ्री पॉइंट फाइव आ जाएगा। ठीक है, समझ गए आप लोग? अब क्या कह रहा है, एक ही वर्तमान आयु को निकालना है। ए हमारा क्या था, बी हमने एक्स माना था, तो ए हमारा टू पॉइंट फाइव एक्स था, तो टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ए की आयु आ जाएगी सात वर्ष पहले की। चलिए दशमलव दशमलव आपको खत्म हो जाएगा, पाँच पचे पच्चीस होता है, पाँच सते पैंतीस होता है और सात नवाई तिरसठ होता है, तो नौ पन्ना पैंतालीस, मतलब एक हमारा पैंतालीस हो गया। तो बताइए ये हमारा पैंतालीस हो गया है, तो सात वर्ष पहले पैंतालीस हुआ है ना, तो अभी कितना होगा, अभी सात जोड़ देंगे हम लोग, पैंतालीस में सात जोड़ दीजिए तो बयालीस हो जाएगा। ठीक है, समझ गए? एक ही हमसे पूछी गई, हमने एक ही निकाली है, पैंतालीस आई थी, सात जोड़ दिए हैं, बावन वर्ष हो गई है। सिंपल से प्रश्नों को आसानी से करिएगा आप लोग। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, जे से एल हो रहा है, एन से पी हो रहा है, पी से क्या होगा कि टी आपका आ जाए। अक्षर आपको बताना है कैसे आपको निकालना है। ठीक है, आसानी से करते हैं। देखिए जे से एल आपका कितने आपका डिफरेंस आ रहा है, जे से एल में हमारा कितने का डिफरेंस आ रहा है, टू का डिफरेंस आ रहा है। और आगे देखिए आप लोग, एल से एन में कितने का डिफरेंस आ रहा है, टू का डिफरेंस आ रहा है। एन से पी में कितने का डिफरेंस आ रहा है, टू का आ रहा है। तो पी से टू का डिफरेंस आएगा तो क्या मिलेगा आपको, आगे की ओर अगर हम बढ़ाएंगे तो पी से आर मिल जाएगा आपको। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा। तो सिंपल सा था, आशा करते हैं आप लोग इसी प्रकार से कर रहे होंगे जिस प्रकार से हम आपको आराम आराम करने का प्रयास करें। आराम से करेंगे सभी क्वेश्चन सही हो जाएंगे, जल्दबाजी करेंगे जो आ रहा है वो भी नहीं सही होगा। तो सिंपल सा प्रश्न हो तो आराम से करिएगा।
देखिए 26 नंबर क्वेश्चन है, पॉट को इस प्रकार से लिखा जाता है, तो ऑट को किस प्रकार से आप लिखेंगे बताइए। ठीक है, समझ चुके हैं आप लोग। चलिए हम आपको बताना स्टार्ट करते हैं। पी हमारा किस स्थान पर होता है? पी हमारा सोलहवें स्थान पर होता है, तो पी का सोलहवां स्थान जो है एक कम कर दीजिए, पंद्रह आ जाएगा। ओ हमारा किस स्थान पर होता है? पंद्रहवें स्थान पर होता है, ओ को हम एक कम कर देंगे, चौदह आ जाएगा। टी हमारा किस स्थान पर होता है? बीसवें स्थान पर होता है, एक कम कर देंगे, उन्नीसवां स्थान आ जाएगा। एक एक कम कर देना आपको स्थानों पर। चलिए आपके साथ लगाना स्टार्ट करते हैं हम भी। देखिए ओ हमारा पंद्रहवें स्थान पर होता है तो यहाँ पर चौदह आ जाएगा। यू हमारा इक्कीसवें स्थान पर होता है तो बीस आ जाएगा। तो ये चौदह बीस तो मिलने लगे हैं। हम क्या करते हैं, पीछे से एक दो मिला लेते हैं। टी हमारा बीसवें स्थान पर होता है तो उन्नीस आ जाएगा। अभी हम लोग तीसरे तीसरे और चौथे ऑप्शन की ओर जा रहे हैं। अब क्या करते हैं, जी को देख लेते हैं। जी हमारा सातवें स्थान पर होता है तो उसको हम क्या करेंगे, छठवें स्थान पर कर लेंगे, तो सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो सही ऑप्शन क्या होगा, तीसरा ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, एक एक कम कर लीजिएगा बस, इसमें आपको कुछ नहीं दिया गया है। देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है, पार्श्व दर्पण की छवि आपको बतानी है। यहाँ पर पार्श्व दर्पण अगर रख दिया जाए तो छवि कैसी बनेगी? ठीक है, चलिए रखते हैं। तो बी हमारा तो उल्टा बनेगा इस प्रकार से, कहां पर बन रहा है, ये तो गलत हो गया, यहां पर बन रहा है आपका, और कहां पर बन रहा है, डी ऑप्शन में बन रहा है। चलिए आगे देखते हैं। दो हमारा, इसके बाद बी के बाद हमारा तीन आएगा पीछे से, तो तीन हमारा इसमें सही बना हुआ है, इसमें भी सही बना हुआ है। ठीक है, अब आगे देखते हैं, ए हमारा कैसे उल्टा बनेगा, तो यहां पर ही उल्टा बना हुआ दिख रहा है, इसमें तो नीचे लगा दिया है इस प्रकार दर्पण, तब जाकर ए को आपको उल्टा कर दिया। हमसे पार्श्व प्रतिबिंब पूछा गया है तो हमें सिर्फ कहां पर दिखेगा, बी ऑप्शन में दिखेगा आपका। ठीक है, बस यही आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है, निम्न आकृति में आपको त्रिकोण गिनने हैं। ये पूरी आकृति आपको दी गई है, इसमें त्रिभुजों की संख्या आपको गिननी है। सबसे पहले मैं आपको ऑप्शन दिखा देता हूं, आप लोग ऑप्शन को देख लीजिए। 24 है, 23 है, 25 है, 27 है। बताइए कितने त्रिकोण आप इसमें से गिन सकते हैं। ठीक है, ऑप्शन बहुत नज़दीक नज़दीक दिए गए हैं, इसलिए आपको गिनना ही पड़ेगा। ठीक है, आपके साथ हम गिनना स्टार्ट करते हैं, आप भी गिनिए। देखिए ये आकृति है, इसके अंदर से हम लोग रेखाओं की संख्या चार जा रही है तो आठ बनेंगे, इसके अंदर आपके आठ बनेंगे, हम लोग इस पर लिख जाते हैं आठ बनेंगे। ये आपका त्रिभुज है एक दो और पूरा मिलाकर के तीन, तो तीन और बनेंगे और नीचे वाले में तीन आपके बनेंगे, तो आपका आठ छः चौदह हो गए, चौदह हो चुके हैं अभी। अब आगे देखते हैं हम लोग, एक ये पंद्रह हो गया, ये सोलह हो गया, टोटल अभी इसमें इस साइड में सोलह बने हैं। और देखते हैं और कुछ बनेगा सोलह के बाद में, एक ये बन रहा है, देखिए सोलह एक सत्रह ये बन रहा है और सत्रह एक अठारह ये बन रहा है, इसी में आपके अठारह बन गए। लेफ्ट हैंड साइड में अठारह बन गए हैं। अब हम लोग राइट हैंड साइड की ओर जाते हैं, उधर गिनते हैं।
एक, दो और तीन, अठारह, तीन, इक्कीस हो गए, ठीक, इक्कीस, और ये बाईस, तेईस और इसको मिलाकर के चौबीस, बाईस, तेईस, चौबीस आपके हो गए, तीन तीन, अठारह, छः, चौबीस आपके टोटल कंप्लीट हो गए। अब यहाँ पर आप लोग देखिए कि यहाँ पर देखिए कितने बन रहे हैं, चौबीस, एक आपका पच्चीस हो जाएगा, एक आपका छब्बीस हो जाएगा, ये बने, और इसको मिला करके एक आपका टोटल बनेगा सत्ताईस। तो उधर बने कितने आपके आठ, छः चौदह, चौदह चार अठारह उधर बने, और इधर बने आपके नौ, तो अठारह नौ आपके सत्ताईस टोटल बनेंगे। कौन ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आराम से एक बार आप लोग देख लीजिएगा, फिर आप लोग एक बार गिन के प्रयास कर लीजिएगा, सत्ताईस ही बनेंगे, इससे ज़्यादा या इससे कम नहीं बनेंगे। देखिए 28 नंबर प्रश्न है, पैटर्न को पहचानिए और जो सामान दिख रहा है उसके बार, बार, बारे में बताइए। ये चित्र दिया गया है, इसके समान आकृति आपको कौन सी दिख रही है, ठीक है। देखिए सबसे पहले गोले के अंदर चौकोल है, चौकोल के अंदर त्रिभुज है, उसके बगल में स्टार है। ऐसा कहां पर दिख रहा है? ऐसा सिर्फ दिख रहा है हमें बी ऑप्शन में, तो बी ऑप्शन ही सही हो जाएगा, बाकी तो कहीं पर कुछ भी नहीं दिख रहा है इसके समान आपका, बस बी ही आकृति दिख रहा है। जैसे बी दिखे वैसे लगाइए, चौथे ऑप्शन में बी लिखा गया है तो चौथे ऑप्शन में बी लगाइएगा। नए लोग होते हैं उनको नहीं पता होता है, तो बी ऑप्शन देखिए चौथे ऑप्शन में लिखा गया है, तो हम लोग चौथे ऑप्शन को सही करेंगे, ठीक है। देखिए आज का हमारा 29 नंबर क्वेश्चन है, अफरोज का जो जन्म है 2 फरवरी 2015 को हुआ था, जबकि आवेश का जन्म 555 दिन बाद हुआ था। तो आवेश का जन्म किस तारीख को हुआ था ये आपको बताना है, ठीक है। कैसे आप लोग लगाएंगे, आप लोग स्टार्ट करिए, फिर इसके बाद हम आपको बताना स्टार्ट करते हैं। अफरोज का जन्म आपका 2 फरवरी 2015 को हुआ था, अब 555 दिन बाद आपको निकालना है। तो देखिए एक साल आपका 365 का होता है, अगर लीप ईयर नहीं है तो, अगर लीप ईयर है तो तीन का होगा। अब हम लोग क्या करते हैं, 2 फरवरी 2016 तक तीन सौ पैंसठ दिन हमारे पूरे हो जाएंगे। 2 फरवरी 2015 के बाद एक साल अगर आप जोड़ेंगे तो तीन सौ पैंसठ दिन जोड़ने के बाद 2 फरवरी 2016 तक तीन सौ पैंसठ दिन हमारे निकल जाएंगे। तो 555 में से तीन सौ पैंसठ घटा दीजिए तो कितना आ जाएगा, जीरो और नौ और एक, मतलब कि 190 दिन अभी आपको एक्स्ट्रा और आगे बढ़ाना पड़ेगा 2 फरवरी 2016 के बाद से। 2016 हमारा लीप ईयर होता है, इसलिए फरवरी हमारी 29 की पड़ेगी। 2 फरवरी 2016 तक हमने निकाल चुके हैं, 27 दिन हमें फरवरी के और आगे बढ़ाने हैं। हमें 190 दिन आगे बढ़ाने हैं ना, तो हम आपके क्या करेंगे, पूरे आपके महीने के बार बढ़ाते चलेंगे। 27 दिन फरवरी के बढ़ेंगे, इसके बाद फरवरी के बाद मार्च के 31 दिन बढ़ेंगे, मार्च के बाद अप्रैल के 30 दिन का अप्रैल होता है, अप्रैल मई 31 का होता है, जून हमारा 30 का होता है और जुलाई हमारी 31 की होती है। अब हम लोग देखते हैं क्या 190 दिन पूरे हो गए हमारे।
तो देखिए एक, दो और तीन बढ़ गए हैं, सत्ताईस में तीन जोड़ देंगे तीस, तो तीछंग अठारह, मतलब अस्सी, एक सौ अस्सी दिन जो हमारे हैं, जुलाई लास्ट तक हमारे 180 दिन कंप्लीट हो गए। हमको 190 दिन बढ़ाने थे, मतलब 10 दिन हम अगस्त के लेने पड़ेंगे। 10 दिन अगर हम अगस्त के ले लेंगे तो 10 अगस्त 2016 को 555 दिन हमारे पूरे हो जाएंगे। एक साल में 365 होते थे, 190 और आगे बढ़ाने थे, तो हमने इतने महीने आगे बढ़ा दिए। फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई तक हमने आगे बढ़ाया। 10 दिन हमें और बाकी रह गए थे। 10 अगस्त 2016 को आवेश का जन्म की तारीख है, डी ऑप्शन सही। ठीक है, आपको कोई और मेथड आता हो तो आप लोग बताइएगा, किसी और आसानी मेथड से अगर आप निकाल पा रहे हो तो उस हिसाब से भी आप निकाल लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आप लोग लिख भी सकते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सिंगर सॉन्ग करता है तो कारपेंटर क्या करेगा? जो गायक है वो गाना गाएगा तो कारपेंटर मतलब जो बढ़ई होता है क्या करता है? फर्नीचर को बनाता है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? सी ऑप्शन। ठीक है, आसानी से कर लीजिएगा इन प्रश्नों को। थोड़ा इंग्लिश में है, लेकिन इंग्लिश, इतनी इंग्लिश तो आप लोग पढ़े होंगे, एसएससी की तैयारी कर रहे थे, अभी बैंक की वैकेंसी है, आप लोग बैंक की तैयारी करने लगे तो इतनी इंग्लिश आपको आनी चाहिए। सिंगर सॉन्ग है तो कारपेंटर आपका फर्नीचर बनाएगा। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। यहाँ पर हमने 30 या 31 क्वेश्चन आपको कराए हैं, जितने भी पूरी सीरीज में थे हमने सारे आपको करा दिए हैं। पंचानवे क्वेश्चन तक हमें 30 या 31 क्वेश्चन मिले हैं, आप लोग गिन लीजिएगा। गिनती हम आपको नहीं कराए हैं, हम आपको क्वेश्चन कराने पर ध्यान देते हैं। स्विच बल्ब फिलामेंट रस्सी में आपको अलग समूह संबंधित बताना है। बताइए इसमें से आपको क्या अलग लग रहा है? स्विच बल्ब और फिलामेंट ये सभी हमारे क्या है, इलेक्ट्रिक के सामान है, लेकिन रस्सी हमारा इलेक्ट्रिक का सामान नहीं है। तो यही हमारा डी ऑप्शन जो होगा वो ऑड ऑप्शन हो जाएगा। तो ये हमारी टोटल जो है आपके रिजनिंग की आपकी सीरीज कंप्लीट हो गई है। कुछ इसमें अच्छे क्वेश्चन आपको देखने को मिले, जैसे एज वाला क्वेश्चन था, 555 दिन आपका आगे बढ़ाना था, इस समय ले, ले रहा था, सवाल बढ़िया थे इसके और आपके कथन निष्कर्ष के सवाल बढ़िया थे, तो मतलब मीडियम पेपर था आपका ये। 30 से 31 क्वेश्चन थे, पूरी ईमानदारी के साथ बताइएगा आप कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। कम से कम आप लोग 24 से 25 के बीच में पहुंचने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि इससे कम आप करने का प्रयास नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये रिजनिंग है आपकी। रिजनिंग में गलतियां होंगी तो आप सही किसको करेंगे? जीएस में तो गलतियां सबसे होती हैं, मैथ अगर आ रही है तो लग जाती है, रिजनिंग में अगर आप थोड़ा सा दिमाग को इधर उधर करते हैं तो वो आ जाती है, लेकिन मैथ में फार्मूले वाइज होते हैं, फार्मूला है तो लगेगा नहीं तो नहीं लगेगा, लेकिन रिजनिंग में अगर आप थोड़ा दिमाग चलाएंगे तो वो लग जाएंगे। ज़्यादा फार्मूले रिजनिंग में लगते हैं, आपके तर्क ही रिजनिंग रिजनिंग में आपके लगते हैं। ये क्वेश्चन थे, आपको वीडियो कैसा लगा इस बारे में आप लोग बता सकते हैं। हम काफ़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं, आप लोग भी उसकी डबल मेहनत कीजिए और आपकी बार आप लोग सिलेक्शन ले लीजिए। आपका सिर्फ यही लक्ष्य होना चाहिए। जाते जाते मैं आपको हर वीडियो में याद दिला याद दिला देता हूँ कि आपकी बार आपको हर हालत में नौकरी लेनी है, ठीक है। वीडियो के लास्ट में आपसे एक दो क्वेश्चन पूछने का प्रयास करते हैं, उसके बारे में आप लोग बताने का प्रयास कीजिएगा।
आज का देखिए हमारा पहला प्रश्न है, हमीदा बानो बेगम किसकी माँ थी? चार ऑप्शन है, जहांगीर, अकबर, हुमायूं और बाबर। बताने का प्रयास कीजिएगा आप लोग, ठीक है, क्योंकि रिजनिंग हमने आपको सारे प्रश्न हल करा दिए तो रिजनिंग हमारे पास नहीं बची है। जीएस आपको एक दो क्वेश्चन आपसे पूछ लेते हैं, नहीं आएगा तो आपको बता दिया जाएगा। कल का क्वेश्चन आपसे आपने पूछा था पेंसिलिन का निर्माण किससे किया जाता था, तो पेंसिलिन का निर्माण आपका फफूंद से किया गया था, अच्छे से हमने आपको बताया था। तो हमने पिछला आपका वीडियो का आंसर आपको बता दिया। बहुत से लोग कमेंट आते हैं कि आप बताते नहीं हैं, लेकिन आप लोग कमेंट जाके पढ़ेंगे ना तो नीचे लगभग 90% लोग सही आंसर देते हैं, वहां से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो इतना कोई इशू नहीं है, आप लोग जाकर के नीचे देख सकते हैं। मैं किसी कमेंट भी पिन कर देता हूँ तो वहां पर से आप लोग देख लिया करिए। तो हमीदा बानो बेगम किसकी माँ थी, आप लोग बताने का प्रयास कीजिएगा। चलिए ये बढ़िया क्वेश्चन है, इसको आप लोग बताने का प्रयास कीजिएगा। कौन सा एक जो हमारा है ऊर्ध्वपातक पदार्थ नहीं है। ऊर्ध्वपातक मतलब होता है सब्लिमेशन। और सब्लिमेशन क्या होता है? ठोस को गर्म करने पर डायरेक्ट जो गैस में परिवर्तित हो जाता है उसे कहते हैं ऊर्ध्वपातन रिएक्शन या फिर सब्लिमेशन रिएक्शन कहते हैं। तो ये चार ऑप्शन आपसे दिए गए हैं, आपको बताना है किसको गर्म करने पर वो डायरेक्ट गैस में नहीं परिवर्तित होगा, क्योंकि गर्म करने पर ठोस पहले द्रव में द्रव में आपका होता है, फिर आपका गैस में होता है। लेकिन ऐसे इसमें तीन दिए गए हैं जो डायरेक्ट गर्म करने पर आपके किस में हो जाते हैं, गैस में हो जाते हैं। जैसे आपका कपूर हो गया ना, ये कपूर गर्म करते हैं तो डायरेक्ट गैस में हो जाता है, लिक्विड नहीं बनता है। तो तीन ऑप्शन इसमें और आपको मिलेंगे, एक आपको ऑड मिलेगा इसमें से। बताने का प्रयास कीजिएगा आप लोग। दो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछे हैं, वीडियो कैसा लगा इस बारे में आप लोग बता सकते हैं, अपना स्कोर कार्ड बता सकते हैं, वीडियो का लेवल कैसा था इस बारे में आप लोग बताइएगा। इन दोनों प्रश्नों को मैंने आपसे पूछा, यदि आ जाए तो बता दीजिएगा, नहीं आ जाए तो कमेंट बॉक्स में देख लीजिएगा, या फिर अभी मैं आपको आंसर दे दूंगा, वहां पर से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा। जितने लोग हमारे चैनल पर नए हो वो सब्सक्राइब के बटन दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगी आपसे नए वीडियो के साथ में। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।